हेलो फ्रेंज, स्वागेते आप सभी का हमारी यूटुब चैनल टेस्टी फूड विद्रिया में तो दोस्तो आज हम लोकी से बहुती डिफरेंट और निव रेसिपी बना कर तयार करेंगे जो देखने में बहुती जादा यूनिक और खाने में बहुती जादा अमेजिंग होगी तो हाँ दोस्तो आज हम लोकी से बनाएंगे पनीर जैसी घर पर बिना महनत बिना पैसे खर्च किये सबजी और वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो दोस्तों आप मेरी वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो चलिए सुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कच्चा लोकी लिया है अच्छे से नाकुन चुबा कर देख लें लोकी में बीज नहीं होने चाहिए एकदम फ्रेस और कच्चा लोकी होना चाहिए नहीं तो बीज से उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है अब लोकी को अच्छे से साफ कर लेंगे दोकर और उसे छील लेंगे सारे लोकी को मैं इसी तरीके से छील कर छिलका निकाल देती हूँ और जो हमारा fresh लोकी बचा है उसका हमें यूज करना है तो लोकी की छोटे-छोटे pieces कर लेते हैं पहले हम तो देखें बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने इसको चेक करके लिया था इसमें बिल्कुल भी बड़े बीज नहीं है कच्चा है अगर बीज हो तो आप बीजों को निकाल दें बीज हमें यूज नहीं करने है तो मैंने लोकी को कट कर लिया है अब इसे हमें डालना है ग्रैंडर जार में तो एक लोकी से मैं ये सबजी बना रही हो वो बहुत सारी ये कम से कम 5-6 लोगों के लिए सबजी पर्याप्त होती है इसमें 2 हरी मिर्च, 2 लहसुन की कलिया, 1.5 इंच अधर कर टुकुड़ा, 2 लोंग और 8-10 काली मिर्ची एक नीवू का रच डाला है, अगर आपके पास नीवू नहीं है तो 2-3 जमच दही डाल सकते हैं, जिससे खटास अच्छी आएगी इन सारी चीजों को हमें पीस लेना है, बहुत ही फाइंड पीस कर तयार करना है, एक दम देखिए एक दम इसी तरीके से चेकना स्मूथ बैटर बना लेना है, और उसे किसी बड़े बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे यहाँ पर आदा कफ में डाल रही हूँ चावल का आटा, तो टेंसन नहीं लेनी है, अगर चावल का आटा नहीं है, तो भी इसके लिए हम दूसरी चीज डाल सकते हैं, चावल का आटा नहीं है, तो आप इसमें मैदा डाल सकते हैं, लेकिन बेसन नहीं डालें, नहीं तो इ और थोड़ी सी में चिली प्रेक्स डाल रही हूं जिससे का कलर और टेक्शर बहुती सुन्दर लगेगा दिखने में तो सारी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और प्लेट में ओईल लगा लेंगे और इसे ट्रांसफर कर देंगे सारे बेटर को मैंने प्लेट में ट्रांस्वर कर लिया है और इसे अच्छे से चारो तरफ फैला लेंगे नमक और मिर्ची और धनिये से इसमें फ्लेवर अच्छा आएगा और सोडे से ये फलपी और एकदम स्मूध बनकर तयार होगा सॉफ्ट लगेगा हमारा जो भी पनीर बनेगा तो देखिए अब हमें लेनी है एक कडाई कडाई में मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब पानी उसमें एक रिंग डाल दें आपके पास रिंग नहीं है तो कोई कटोरी को रख दें बीच में उसमें डाली है मैंने तीन लाल मिर्ची साबुत दो तेज पत्ता आदा इंच इलाइची डालचीनी का टुकडा आदा इंच अद्रक चार लहसुन की कलियां और दो प्याज प्याज को इस तरीके से कट लगाकर डालेंगे जिसे अच्छे से अंदर तक सॉफ्ट हो जाएगी और दो टमाटर को भी हमें इसी तरीके से कट लगाकर डालेंगे जिसे इसका छिलका निकालने में आसानी होगी तो देखिए ये सारी चीजे इसमें हमने डाल दी हैं और अब अपनी प्लेट को इसके उपर रख देंगे जैसे ही पानी में वोईल आएगा और इसे ढखकर छोड़ देंगे 7-8 मिनिट के लिए अच्छे से ये फलपी होने लग जाएगा एक बार चेक कर लेंगे चाकू से हल इतना हमें नहीं पकाना है थोड़ा ही यानि कि 6-7 मिनिट के बाद एक बार हम अपने बैटर को चेक करेंगे फिर उसके बाद इन सारी चीजों को तो हमें निकाल लेना है और प्लेट को फिर से दुबारा अरेंज कर देना है कड़ाई में और ढखकर के फिर से 2-3 मिनिट औ चाकू या इस्टिक जो भी आप चेक करने में यूज कर रहे हैं इतना हमें कोड़ा है उसे देखीए क अच्छे से फूल गया है और इतना ही कोड़ा है हमें चावल और घीय से निकाल रहे तो हम दोनों एक साथ कर रहे हैं बहुत जल्दी है सबजी बन जाएगी अलग-अलग हमें कुछ करना नहीं है अब सारे मसालों को हमें ग्राइंडर जार में डाल देना है और तेज पत्ता और छिलकों को निकाल देना है उनका फ्लेवर आ चुका है और इसे अच्छा सा पीसकर तयार कर लेंगे तो देखें मसाला हमारा पिसकर तयार है और देखिए प्लेट पे जो बेटर हमने श्टीम किया था अच्छे से ठंडा करना है यह खुदबा खुद ही अपने प्लेट को छोड़ने लग जाएगा बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है अब इसको हमें छोटे-चोटे पीसों में कट करना है जैसे पनीर के प बहुत ही सॉफ्ट बना है यह हमारा देखिए एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट कतली बनी है अभी इसको हमें थोड़ा सा और टेक्शर देना है यानिकि टेस्ट को और इनेंस करना है तो सारे पीसों में में हलका सा चावल काटा कोट करके इसे फ्राइ कर रही हूं जिससे इसका ट दाल सकते हैं बिना फ्राइ किये भी वह भी बहुत ही टेस्टी सबजी बनती है लेकिन इसे फ्राइ करके थोड़ा और भी इसका टेस्ट इनेंस हो जाता है तो देखिए लग रहे है बिल्कुल पनीर जैसे पीसिज हां तो इनको इसी तरीके से हलका हलका रोष्ट करके हम न अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे है तो प्लीज इसे एक लाइक जरूर कर देना और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए से सब्सक्राइब कर लेना तो देखिए अब इस ऑईल में हम डालेंगे कुछ मसाले जैसे एक चमच जीरा डाला है मैंने और सारे खड़े मस सेपरेट होने लग गया है अब इसमें मैं टेस्ट के अकॉडिंग नमक डाल देती हूं एक चमस धनिया पाउडर आदा चमस हल्दी पाउडर और आदा चमस लाल मिर्ची पाउडर यहां कुछ चुट आदा चमस करीम मैंने चाट मसाला डाला है आप गरम मसाला जो भी आप जब तक अच्छा सा वयल आता है तब तक इसे हमें कुख होने देना है तो देखें वयल आने लग गया है अब सारा जो पीसिस अमने फ्राई करके रखाए उसे एड़ कर देंगे तो देखें सब्जी लग रहे है ना बहुत ही ज्यादा टेस्टी सी आप इसे पांच मिनिट आज एसे ही कुखोने देना है जब इसमें सब्जी मच्छा सभवाला जाए धनिये से गार्निस करेंगे धनिये का फ्लेवर बहुत ही अच्छा हता है और इसे चला कर रख लेंगे यानि कि सब्जी बनकर हमारी एकदम तयार है बहुत ही टेस्टी बहुत ही डिफरेंट दोस्तों अपनी कमेंट में मुझे जरूर बताईएगा का आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है अगर आपको पसंद आई हो तो इसे एक लाइप जरूर कर देना और ऐसी ही रेसिपी पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो फिर मिलते हैं एक नई वीडिय में तब तक के लिए धन्यवाद